Hello everyone, welcome to Bhalothia Online Classes. तो गाइज आज हम जो SSC CHSL का exam जो 13 अक्टूबर 2020 को जो कंडक्ट हुआ है उसमें फर्स्ट shift में जितने भी जीके और जीएस के क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चनों पे हम डिस्कस करेंगे। तो देखो आज का हमारा यहाँ पे पहला क्वेश्चन है कि अहमद शाह अब्दाली और मराठों के मध्य कौन सा युद्ध हुआ था? तो अहमद शाह और अब्दाली और मराठों के मध्य पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ था। आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पानीपत का तृतीय युद्ध। और ये कब हुआ था? 14 जनवरी 1761 को पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ था। अब देखो जो नेक्स्ट exam है उसमें ये क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कि पानीपत का जो प्रथम युद्ध है वो कब हुआ था? तो 21 अप्रैल 1526 को बाबर एवं इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ था। और पानीपत का द्वितीय युद्ध 5 नवंबर 1556 को बैरम खां जो अकबर का सेनापति था एवं हेमू आदिल शाह सूर का सेनापति था, इनके मध्य पानीपत का द्वितीय युद्ध हुआ था और इसमें हेमू खां की पराजय हुई थी। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि गारो जो गारो जो खासी जनजाति हैं वो भारत के किस राज्य से संबंधित है? ये क्वेश्चन देखो काफी exam में पूछा जाता है। तो हमारा यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? जो गारो खासी जनजाति है वो मेघालय राज्य से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि कंप्यूटर में जो PROM का फुल फॉर्म क्या है? तो कंप्यूटर में जो PROM होता है उसका फुल फॉर्म क्या होता है? प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। अधिकतर क्वेश्चन क्या पूछे जाते हैं? ROM और अभी P लगा दिया, और एक होता है RAM। ROM यानी कि रीड ओनली मेमोरी और RAM का मतलब क्या होता है? रैंडम एक्सेस मेमोरी। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि मयूरभंज जो छऊ नृत्य है वो कहाँ से संबंधित है? तो देखो नृत्य से कुछ संबंधित क्वेश्चन exam में पूछे जा रहे हैं। तो जो मयूरभंज छऊ नृत्य है वो कहाँ से संबंधित है? आपका राइट आंसर वहां पे ऑप्शन में क्या था? उड़ीसा आपका राइट आंसर हो जाएगा। वैसे मयूरभंज छऊ नृत्य बंगाल और झारखंड में भी ये नृत्य प्रचलित है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि सघन मिशन इंद्रधनुष, इसको तीव्र मिशन इंद्रधनुष 2.0 के नाम से भी जाना जाता है। तो देखो सघन मिशन इंद्रधनुष 2.0 का लक्ष्य कितने राज्यों में पूर्ण टीकाकरण करना था? तो कितने राज्यों में पूर्ण टीकाकरण करना था? तो 27 राज्यों और जो केंद्र शासित के केंद्र शासित प्रदेशों के 272 जिलों में इस अभियान को क्या किया था? चलाया गया था। इस अभियान का जो सघन मिशन इंद्रधनुष है या तीव्र मिशन इंद्रधनुष है, इसका मुख्य लक्ष्य क्या था? जो गर्भवती महिलाओं और जो नवजात शिशु यानी कि 2 ईयर से कम एज वाले बच्चों में पूर्ण टीकाकरण करना इस मिशन का मुख्य उद्देश्य था।
अब देखो, इस अभियान के तहत मुख्य रूप से बिहार और उत्तर प्रदेश के जो 650 ब्लॉक हैं उन पे खास नजर रखी गई है। और इस अभियान के तहत कितनी बीमारियों पे बचाव के लिए टीका दिया गया है? 12 बीमारी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आगे होने वाली एग्जाम में पूछा जा सकता है कि जो मिशन इंद्रधनुष मिशन है उसमें 12 बीमारियों से बचाव के लिए टीका दिया जाएगा। और 2 दिसंबर 2019 को सघन टीकाकरण मिशन इंद्रधनुष को 2.0 के तहत पूरे देश भर में इस मिशन की क्या की गई थी, शुरुआत की गई है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि आईपीएल 2019 के जो मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का खिताब किसे मिला है? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आंद्रे रसेल को। और ये किस, कौन सी प्लेयर, कौन सी टीम के खिलाड़ी थे? केकेआर यानी कि कोलकाता नाइट राइडर्स के ये खिलाड़ी थे। इन्होंने कितने विकेट लिए थे? 11 विकेट लिए थे और 511 इन्होंने रन बनाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पूर्ण स्वराज्य की मांग उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस अधिवेशन में किसकी अध्यक्षता में की गई थी? तो पूर्ण स्वराज्य की मांग जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में की गई थी। और उन्नीस सौ उनतीस में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? लाहौर में हुआ था। और जो कांग्रेस का जो पहला अधिवेशन हुआ था यानी कि प्रथम अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? अठारह सौ पिचासी में बंबई में हुआ था। और इसके अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी इसके अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कबड्डी के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार 2019 किसे दिया गया है? तो देखो, द्रोणाचार्य पुरस्कार प्लेयर को नहीं दिया जाता है, ओनली कोच को ही ये पुरस्कार दिया जाता है। और 2019 का जो द्रोणाचार्य पुरस्कार है वो 6 कोचों को दिया गया है। ये पुरस्कार दो फील्ड में दिया जाता है, एक तो लाइफ टाइम कैटेगरी में और एक रेगुलर कैटेगरी में। लाइफ टाइम कैटेगरी में भी 3 कोचों को दिया गया था और रेगुलर कैटेगरी में भी 3 कोचों को ये पुरस्कार दिया गया है। अब देखो, लाइफ टाइम कैटेगरी में एक तो रामवीर सिंह खोखर को किसका कबड्डी के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार, एक मर्जबान पटेल को हॉकी कोच, हॉकी के कोच थे और संजय भारद्वाज जो क्रिकेट के कोच थे, इन्हें द्रोणाचार्य पुरस्कार मिला है। और रेगुलर कैटेगरी में विमल कुमार जो बैडमिंटन के कोच थे, संदीप गुप्ता जो टेबल टेनिस के कोच थे और मोहिंदर सिंह ढिल्लों ये एथलेटिक्स के कोच थे, इन्हें द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सलमान रश्दी की पुस्तक कौन सी है? तो सलमान रश्दी की जो पुस्तक है आपको वहां पे 4 ऑप्शन दिए गए थे, आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? की सोट। इसका प्रोनाउंसिएशन क्या करते हैं? Q U I C H O T T का प्रोनाउंसिएशन क्या है? की सोट। तो सलमान रश्दी की पुस्तक का आंसर क्या हो जाएगा? की सोट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सांप किस ग्रुप से संबंधित है? तो जो स्नेक होता है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है कि सांप किस ग्रुप से संबंधित है, तो सरीसृप यानी कि रेप्टिलिया ग्रुप से संबंधित है। अब देखो जो रेप्टिलिया है ये कौन सी भाषा का वर्ड है? लैटिन भाषा का रेप्टम से ये रेप्टिलिया वर्ड निकल के आया है और इसका मतलब क्या होता है, रेप्टम का अर्थ क्या होता है, टू क्रीप, यानी जो रेंग कर चलने वाले जंतु इनसे में आते हैं, सरीसृप फाइलम में आते हैं। और ज्यादातर जो रेप्टाइल्स होते हैं वो कैसे होते हैं, टेरिस्टियल होते हैं, यानी कि जमीन पर ही रहते हैं, बहुत ही कम एक्वेटिक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थल कहाँ से हुआ है? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि ब्रह्मपुत्र का नदी का उद्गम हिमालय के उत्तर में तिब्बत के पुरन जिले में स्थित मानसरोवर झील के निकट से हुआ है और यह तिब्बत, भारत तथा बांग्लादेश से होकर बहती है। ये ब्रह्मपुत्र नदी कहाँ कहाँ से होकर बहती है? तिब्बत, भारत तथा बांग्लादेश से होकर बहती है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्रंट शुगर पुस्तक जिसे बुकर प्राइज के लिए क्या किया था, नॉमिनेट किया गया था, और ये इसकी लेखिका कौन है? तो आपका राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, अवनी दोषी। और ये कहाँ किसे बिलोंग करती है, अमेरिकन है, और ये न्यू जर्सी से इसका, न्यू जर्सी अमेरिका के न्यू जर्सी में इसका बोर्न हुआ था। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लेजी लेजी आई डिजीज किसे कहा जाता है? तो देखो लेजी आई डिजीज किसे कहा जाता है, तो लेजी आई डिजीज है इसका उसको क्या कहते हैं, एम्प्लायोपिया भी कहते हैं या मंद दृष्टि भी कहा जाता है। और ये लेजी आई डिजीज है ये मुख्य रूप से किसमें होती है, बच्चों में आंखों में होने वाली बीमारी है, जिसमें बच्चों की जो आंखों की दृष्टि है वो कमजोर हो जाती है। तो इसलिए बच्चों की आईज का रेगुलर चेकअप करवाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मायोपिया रोग यानी कि निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए कौन सा लेंस प्रयोग में लाया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्टली एग्जाम में पूछा जाता है। मायोपिया यानी कि निकट दृष्टि दोष, और इसको दूर करने के लिए कौन सा लेंस काम में लिया जाता है? अवतल लेंस। यानी कि मायोपिया यानी कि निकट दृष्टि दोष में क्या होता है, आपको निकट की वस्तुएं तो साफ दिखाई देती हैं और दूर की वस्तुएं साफ दिखाई नहीं देती हैं, इसलिए इसके लिए कौन सा लेंस काम में लिया जाता है? कॉनकेव लेंस, यानी कि अवतल लेंस आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक होता है हाइपरमेट्रोपिया। हाइपरमेट्रोपिया माने कि दूर दृष्टि दोष, यानी कि दूर की वस्तुएं तो साफ दिखाई देती हैं, निकट की दृष्टि साफ दिखाई नहीं देती है। इसके लिए कौन सा लेंस काम में लिया जाता है? उत्तल लेंस काम में लिया जाता है। इसको इंग्लिश में कॉन्वेक्स लेंस कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भगत सिंह ने असेंबली हॉल, दिल्ली में जो असेंबली हॉल में बम किसके साथ मिलकर फेंके थे? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बटुकेश्वर दत्त के साथ। और यह घटना कब हुई थी? तो 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को यह घटना घटित हुई थी। और इसमें भगत सिंह के द्वारा यहाँ पे क्या नारा दिया गया था? इंकलाब जिंदाबाद का नारा लगाया गया था। तो दोस्तों यहाँ पे अपन ने 15 क्वेश्चन सोल्व किए और इनसे रिलेटेड क्वेश्चनों पे भी डिस्कस किया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।